जय माता दी दोस्तों, मैं आज बहुत आसान तरीके से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी आपके साथ मैगी की रेस, नाश्ता रेसिपी शेयर करूंगी। आपने मैगी बहुत तरीके से बनाकर खाई होगी, सिंपल मैगी, मसाले वाली मैगी, पर ये जो नाश्ता रेसिपी है बिल्कुल अलग है, आप पहली बार देखोगे। इसके लिए हमें क्या करना है, अपने पसंद के किसी भी ऑयल में मैगी को इस तरीके से तल देना है। ये मैंने बड़े वाले पैकेट मैगी के लिए थे, अगर आपको छोटा लेना हो तो आप वो भी ले सकते हैं। और अपने पसंद के किसी भी तेल में इस तरीके से गोल्डन ब्राउन उसे कर लीजिएगा ताकि ये कच्चा ना रहे। उसके बाद हमें क्या करना है कि इसे एक प्लेट में निकाल लेना है। अब हमें इसे ठंडा करना है, इसलिए हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख देंगे ताकि बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए और हमारी नाश्ता रेसिपी बहुत करारी बनकर तैयार हो। तो अब हमने क्या किया है कि इस प्लेट को हटाकर एक बाउल ले लिया है। इस कटोरे में हम क्या करेंगे, हमें एक कटोरी सूजी लेनी है। दोस्तों ये मोटी वाली सूजी थी, आप चाहे तो पतली मोटी कोई भी सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें दोनों तरीके की सूजी चल जाएगी इस नाश्ते रेसिपी में। और ये मैंने आधी कटोरी दही ली है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। अब इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार से नमक डाल दीजिए। बहुत सिंपल तरीके से बहुत अच्छी नाश्ता रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। ये मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है थोड़ा सा, ताकि तीखा चटपटा सा फ्लेवर आए। अब हम इसे आपस में अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। हमें इसे बिल्कुल बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें फेंटना है, क्योंकि हमने दही भी डाली है। तो इस तरीके से हम इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे ताकि हमारी सूजी अच्छी तरीके से जब मिलेगी तभी वो फूलेगी अच्छी तरीके से और हमारी नाश्ता रेसिपी तभी अच्छी बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके की देखिए रखनी है आपको इसके पेस्ट को। तो चलिए ढक देते हैं और अपने मैगी को देख लेते हैं हम। ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसे टुकड़ों में तोड़ देंगे। बहुत अच्छी तरीके से टुकड़ों में तोड़ना है। हमें इस इस नाश्ता रेसिपी में कच्ची मैगी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना था, नहीं तो फिर वो टेस्ट नहीं आता जो इसके साथ में आएगा। ये बहुत सौंधी सौंधी सी लगती हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस इनका। तो इस तरीके से ही आप इसे तेल में तलकर ही यूज़ कीजिएगा। इसमें तेल बिल्कुल भी नहीं सोखता है दोस्तों। बहुत आपको लग रहा होगा ऑयली, पर इस इसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगा है। ये देखिए अब हमने तोड़ लिया है। अब हम इसे अपने सूजी वाला जो पेस्ट था उसमें मिला देंगे। तो इस तरीके से हम इसमें सारा डाल देंगे। दोस्तों हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो प्लीज़ जाकर देखिएगा। अगर कोई वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर ये वीडियो भी पसंद आ रही है तो लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। इस तरीके से देखिए हमने आपस में अच्छी तरीके से फेंट दिया है सभी चीज़ों को। ये बहुत अच्छे से मिल जाते हैं। और सूजी है, अगर आप इसे पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट पे नहीं रखेंगे तो ये अच्छे से फूलेगी नहीं और हमारी नाश्ता रेसिपी बिल्कुल अच्छी बनकर तैयार नहीं होगी। तो देखिए गैस पे मैंने एक पैन रख दिया है। अब हम इसमें ऑयल डाल देंगे और अच्छी तरीके से ब्रश से चारों तरफ फैला देंगे। आप चाहे तो चम्मच की सहायता से भी फैला सकते हैं।
अब ये जो हमने सूजी और मैगी का पेस्ट बनाया है, इसमें हम डाल देंगे। दोस्तों देखिए, इस तरीके का आपको इसका रखना है पेस्ट। बहुत ज़्यादा गीला नहीं रहना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं बीच बीच में, ताकि अच्छी तरीके से ये फैल सके। बस इतना ही टाइट रखना है इसे। तो देखिए, हमने बहुत अच्छा सा गोल सा शेप दे दिया है इसे। अब थोड़ी सी ढक ढक के पका लेते हैं हम इसे। ये नीचे बिल्कुल भी नहीं पकड़ता, बहुत अच्छी तरीके से निकल जाता है। तो देखिए, अब हम चलिए इस, उसे ढक चुके हैं। अब अपने मसाले की तैयारी थोड़ी सी कर लें। तो ये मैंने लिक्विड चीज़ ली है। अब हम, मैं इसमें टमाटर सॉस डाल रही हूँ। ये मैंने एक एक बड़े चम्मच डाले हैं। और ये जो हमने टेस्ट मेकर मैगी मैगी वाला बचा कर रखा था, उसे हम मिला देंगे। इससे हमारे नाश्ता का बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। और इसमें देखिए बस थोड़ा सा काला नमक हमने डाला है। अगर आपको पसंद हो तो डालिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। ये देखिए, ये हमारा मसाला बनकर तैयार है। बहुत अच्छी तरीके से हमने फेंट लिया है इसे। तो चलिए देखते हैं कि हमारे नाश्ते का क्या हाल है। देखिए दोस्तों, ये अच्छी तरीके से हो चुके हैं नीचे से। और ये जो ऑरेंज ऑरेंज दिख रहे हैं ना आपको, ये मैगी के टुकड़े हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रंची होते हैं। ये नाश्ता को आप बना के देखिएगा। देखिए मैंने हिला कर दिखा दिया, ये बिल्कुल अच्छी तरीके से छोड़ चुका है। तो आइए एक थाली में रखकर हमें इस तरीके से पलटना है इसे। देखिए इस तरीके से बनकर तैयार हुआ है। अब हम क्या करेंगे, फिर से वापस से इस पैन में तेल लगा देंगे ताकि हम दूसरी तरफ़ को भी अच्छी तरीके से पका सकें। तो देखिए हमने ऑयल को अच्छी तरीके से लगा दिया है। अब इस नाश्ता को हम वापस से डाल देंगे। ये देखिए हमने डाल दिया। अब हम फिर से वापस से ढक के इसे पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। अब हमने जो मसाला तैयार किया था धीमी आंच में, गैस को जलने दीजिएगा, बंद मत कीजिएगा, धीमी आंच कर दीजिएगा और इस तरीके से अपने पेस्ट को लगा लीजिए पूरी पूरी नाश्ता में फैला लीजिएगा। बहुत अच्छी तरीके से फैलाना है ताकि हर जगह टेस्ट आए। अब ये मैंने चीज़ ली है, इसे मैं अच्छी तरीके से चारों तरफ़ फैला दूँगी ताकि पिघलने के बाद हर जगह जाए इसका टेस्ट। बीच में रख देने से ये चारों तरफ़ फैलते नहीं अच्छे से, तो बस इसका टेस्ट जहाँ रखते हैं वहीं पे आता है। तो इस तरीके से हमें फैला के तोड़ तोड़ के रखना है। तो देखिए हमने सरिया सजा दिया है। अब हम टमाटर लगाएँगे इसमें। मैंने इस टमाटर के बीज को निकाल दिया दोस्तों, ये मैंने एक टमाटर लगाई है इसमें पतले पतले काट के। आप चाहे तो अपने पसंद की किसी भी सब्ज़ी को इसमें रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होने वाली है। ये देखिए मैंने कुछ प्याज के टुकड़े भी इसमें डाल दिए हैं। तो इस तरीके से मैंने इसे अच्छी तरीके से सजा लिया। आप चाहे तो अपने पसंद के और भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। आप इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। शिमला मिर्च का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है, पर मेरे पास नहीं थी तो मैंने नहीं डाली है। ये देखिए, ये स्वीट कॉर्न मैं डाल रही हूँ। अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, या फिर हरी मटर हो तो वो भी डाल सकते हैं, या फिर मूंगफली के टेस्ट पसंद हो तो उसे भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो।
अब थोड़ा सा चीज़ मैं और डाल देती हूँ ताकि ये बहुत ज़्यादा चीज़ी बनकर तैयार हो। तो इस तरीके की नाश्ता रेसिपी जब आप घर पे बनाएंगे ना तो बड़े बच्चे सब मांग मांग कर खाएंगे, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो देखिए ये हो चुका है। देखिए दोस्तों, मैंने एक हरी मिर्च ली थी, उसे मैंने चार टुकड़ों में पतला पतला काट दिया है। मैं बीच में रखूँगी, इससे इसका तीखापन भी बढ़ जाएगा और ये लाल हरे पीले बहुत अच्छे कलर भी आ जाएंगे इसमें। तो देखिए हम इसे प्लेट में रख देते हैं। दोस्तों जब इस तरीके की रेसिपी आप बनाएंगे ना तो बच्चे बिल्कुल बाहर का खाना भूल जाएंगे। ये ऑरिगेनो मैं डाल रही हूँ इसमें, ये मुझे पिज़्ज़ा के साथ में मिला था। और ये चिली फ्लेक्स मैंने डाल दिया, इससे इसका कलर बिल्कुल तुरंत ही चेंज हो जाता है। तो बताइए ये सूजी और मैगी के जो पिज़्ज़ा है वो आपको कैसे लग रहे हैं। मैं एक पीस आपको निकाल कर दिखा रही हूँ और बताइएगा कि आप कब बना रहे हैं। और अगर बनाइएगा तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आगे किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। जय माता दी।